अस्सलाम वालेकुम, welcome back my YouTube channel. Start करते हैं। टू एंड हाफ इंच जो है हमें विड्थ चाहिए और थ्री इंच हमें लेंथ। हमने एक बॉक्स बना लेंगे हम। राउंड में हमने इसको ड्रॉप करना है और टू एंड हाफ इंच हमने विड्थ फिर रखेंगे इसकी नेक्स्ट में, और हमने इसको एंड से हमने राउंड में ड्रॉ करते जाना है। ये हम बेबी कॉलर की कटिंग कर रहे हैं, ठीक हो गया। ये हमारे बेबी कॉलर की कटिंग हो गई है। तो हमने अब इसको आ, उस कपड़े पे रख चिप्स करना मतलब प्रेस के कर देना है। और ये हमारे पास ज़ीरो चिप्स है, ये मैंने आ, इसके ऊपर रख के फिर प्रेस कर दी। इससे बहुत अच्छे गले की फिनिशिंग आती है, तो आप भी यूज़ किया करें। और हमने इसको स्टिच कर देना है बाहर की तरफ से, उसको कटिंग करके, और हमने छोटे छोटे से हमें टक लगाएंगे because के ये हमारा जो है ना आ, सीधा करें तो कोई आ, मतलब झोल शोल ना आए। मैंने आपको इसकी कटिंग पूरी बताई हुई है यूनिफॉर्म की, तो वो पार्ट वन जो है वो आप देख सकते हैं, तो उसकी फुल कटिंग। तो हमने इसको जो है ना फिर दरमियान का टक लगा के जो है ना पहले एक साइड से हमने इसको स्टिच करना है। कप ब्लैक हमेशा जो नीचे कपड़ा होता है ना, नीचे जिस पे हमने चिपका रहे होते हैं या रख के स्टिच कर रहे होते हैं, उसको ज़रा सीधा रखा करें, उससे बड़ी अच्छी गुलाई आती है और कोई झोल नहीं आता, कोई ये देखे ख़राब भी नहीं होती। अब हमने उसकी जो सिलाई थी ना उसमें हमने जो है ऊपर से एक सिलाई लगा दी कि बट उधरे ना। ये मैंने दरमियान का निशान लगा के और वो कॉलर जो है उसकी मैंने अब इसको स्टिच कर रही हूँ अपनी शर्ट पे। उल्टा रख के हमें करेंगे, स्टिच करेंगे और हमने उसको सीधे की तरफ ले जाना है। ये देखें, अब हमने इसके ही ऊपर हमने एक सिलाई लगा देनी है। ये मैंने बैक और फ्रंट में मैंने अब इसकी स्टिच हो रही है। क्योंकि छोटी बच्ची का है तो आप इसको ना लाजमी बच्चों का पीछे से टक मतलब रखा करें बटन टेक। गला ज़्यादा छोटा हो और पीछे से बटन टेक रखा करें ताकि गले में जो है ना बच्चों का बड़ा ना हो और ख़ूबसूरत लगता है।
अब ये जो हम रख रहे पट्टी काट रहे हैं, एक आधी से भी तीन चार सूत्र की, ताकि वो पट्टी बनानी है दुपट्टे के लिए बच्चों के शोल्डर की ना कट। और फिर मैंने इसको अब सीधा कर रहे हैं। चार सूत्र तीन सूत्र काफ़ी होती है, ज़्यादा चौड़ी अच्छी नहीं लगती। और ये देखिए मैंने इसको बैक के इस तरीके से सेट किया जैसे कि ये परफेक्ट हमारा आ जाए। ये मैंने स्लीव्स के साथ अटैच कर दिया है और इसी तरह स्टिचिंग हम करते जाएंगे। मुझे बाजू की फिटिंग चाहिए फोर इंच, तो मैंने फोर इंच पे रख के और बिल्कुल इसकी सिलाई लगा दी है, ठीक है। और ये पॉकेट है, पॉकेट मैंने इसका सेवन इंच मतलब सिक्स इंच हमने रख लेंगे उसकी लेंथ, और विड्थ भी हम उसकी मतलब फाइव इंच रखते हैं। और जो साइड का जो होता है ना वो चौक के ऊपर, उसका तीन इंच रखिएगा। और हाँ, वो जो बच्चों के वो जो होते हैं ना मोनोग्राम, उस पर आप सिलाई लगा लिया करें ताकि ये उधरे ना। आई होप आप सबको समझ आ गई होगी। Thank you. और मेरी वीडियो को पसंद आई हो लाइक करें, Subscribe करें और शेयर करें। Thank you. अल्लाह हाफ़िज़।